नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? 4 अक्टूबर 2021 के daily news analysis current affairs discussion में आपका स्वागत है। चूंकि मंडे है तो ज्यादा न्यूज है नहीं। पहली news, Mamata Banerjee back in Bengal assembly. Bhawanipur assembly by poll West Bengal की चीफ मिनिस्टर MAMATA BANERJEE जीत चुकी हैं। आज इसके ऊपर एक शॉर्ट भी अपलोड करूंगा मैं, कल रात में बना के मैंने अपलोड कर दिया, 2 बजे आपको मिल जाएगा। तो जो इनकी नियरेस्ट राइवल कैंडिडेट थी प्रियंका तिब्रेवाल, जो कि बीजेपी की थी, उनको 58,832 वोटों से हराया है यहाँ पे MAMATA BANERJEE ने। और अब यहाँ पे MAMATA BANERJEE चीफ मिनिस्टर बनी रहेंगी वेस्ट बंगाल की। अब तक इनके ऊपर जो खतरे की तलवार लटक रही थी कि हाँ भाई अगर 6 महीने के अंदर इलेक्शन नहीं जीते तो चीफ मिनिस्टर नहीं रहेंगी, वो हट चुकी है। ओवरऑल अगर आप देखो तो नंदीग्राम से पहले MAMATA BANERJEE लड़ी थी और बीजेपी के सुवेंदु अधिकारी से हार गई थी with a margin of approximately 1956 votes। अगर बात किया जाए तो पहले भवानीपुर से MAMATA BANERJEE 2011 और 2016 में इलेक्शन जीत चुकी हैं। 2021 के असेंबली इलेक्शंस भवानीपुर से तृणमूल के कैंडिडेट, अ, शोभा, ये, अ, शोभन देव चट्टोपाध्याय ने जीते थे। उसके बाद उन्होंने अपनी सीट छोड़ दी, किसके लिए? MAMATA BANERJEE जी के लिए। और अब MAMATA BANERJEE जी यहाँ पे जीत गई। जीतने का जो मार्जिन है वो मार्जिन बहुत बड़ा है। और इसके साथ साथ शमशेरगंज में भी वोटिंग हुई और जंगीपुर में भी वोटिंग हुई। शमशेरगंज में भी टीएमसी कैंडिडेट अमीरुल इस्लाम जीते हैं और जंगीपुर में भी टीएमसी कैंडिडेट जाकिर हुसैन जीते हैं। तो ओवरऑल यहाँ पे टीएमसी की जो विनिंग स्ट्रीक है चालू है। अब टोटल नंबर ऑफ सीटें जो हैं वेस्ट बंगाल की लेजिस्लेटिव असेंबली में, उसमें से 219 तृणमूल कांग्रेस के पास है। जीएस पेपर 2 के कंटेक्स्ट में न्यूज काम आएगी। आगे बढ़ने से पहले वीडियो पे लाइक का बटन दोस्तों, अगर अब तक आपने चैनल को शेयर नहीं किया है कर दीजिए। ज्वाइन बटन दबा के हेल्प करें, आपके ज्वाइन बटन दबा से खासा मदद मिलेगी। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए, हर चीज का लिंक नीचे दे रखा है। मेंबर्स का स्वागत कर लेते हैं अपने, देखते हैं हमको किसने किसने ज्वाइन किया है। तो मॉडर्न आर्यवर्त ने हमको ज्वाइन किया है, भोला भाला आदमी ने हमको ज्वाइन किया है, भोला भाला आदमी का ये सेकंड मंथ से मेंबर, वेलकम बैक भोला भाला आदमी। देन ऋषभ कुमार चौधरी ने हमको ज्वाइन किया है, रणवीर रोशन ने हमको ज्वाइन किया, सोनम के ने हमको ज्वाइन किया, देन कामाख्या बोर्गोहेन ने हमको ज्वाइन किया, अ, पुष्कराज हिरवे ने हमको ज्वाइन किया, देन दानिश कबाड़े ने हमको ज्वाइन किया। दानिश का ये सेकंड मंथ as a member, welcome back Danish Kabade, thank you so much for joining. Then discretion illumination ने हमको ज्वाइन किया, डिस्क्रिशन इल्यूमिनेशन का सेकंड मंथ as a member, welcome back discretion illumination, thank you so much for joining. Poonam K ने हमको ज्वाइन किया, सोशोलॉजी मैटर्स ने हमको ज्वाइन किया। तो sociology matters, Poonam K, discretion illumination, Danish Kabade, Pushkaraj Hirve, then Kamakhya Borgohain, Sonam K, Ranveer Roshan, Danish Kabade का सेकंड मंथ as a member, discretion illumination का भी सेकंड मंथ, देन Rishabh Kumar Chaudhary, Bhola Bhala Aadmi, second month as a member, and Modern Aryavart. I welcome you all guys and girls for joining this channel. Thank you so much for your consistent support. Thank you for being a permanent member of this channel. काफी मदद मिलती है आपके ज्वाइन करने से और अगले कुछ दिनों में आपके लिए एक्स्ट्रा एमसीक्यूज भी अपलोड होने शुरू हो जाएंगे। तो चलिए वापस अपने डिस्कशन पे आ जाते हैं। पहला आर्टिकल हम डिस्कस कर चुके हैं। सेकंड आर्टिकल है भाई Chola inscription details qualification of civic officials. देखिए एक नए Chola Inscriptions मिले हैं, कहां पे मिले हैं? थेनेरी विलेज में, कांचीपुरम डिस्ट्रिक्ट में। अब बेसिकली यहाँ पे ये जो वैसे तो बहुत सारे Chola Inscriptions अवेलेबल हैं, ये थेनेरी विलेज वाले Chola Inscriptions इंपॉर्टेंट इसलिए हैं क्योंकि विलेज एडमिनिस्ट्रेटिव काउंसिल में एंट्री करने के लिए मेंबर्स के क्या क्वालिफिकेशन हुआ करते थे ये थेनेरी विलेज वाले इंस्क्रिप्शंस में लिखे हुए हैं। ठीक है, इन इंस्क्रिप्शंस में यह भी लिखा हुआ है कि जो फार्म प्रोड्यूस होता था, ओवरऑल जो एग्रीकल्चर प्रोड्यूस होता था उसके ऊपर टैक्स कितना लगाया जाता था। अच्छा, यहाँ पे और एक और इंस्क्रिप्शंस की बात की जा रही है, चूंकि इंस्क्रिप्शंस यहाँ पे न्यूज में आ रहे हैं तो कुछ एसोसिएटेड इंस्क्रिप्शंस की भी बात होगी। उथिरा मेरूर करके एक जगह है कांचीपुरम डिस्ट्रिक्ट में, वहां पे भी कुछ इंस्क्रिप्शंस मिले हैं और उन इंस्क्रिप्शंस में कुदावोलाई की बात की गई है। Now what is this Kudavolai? It was a system to elect members to annual committee Variyam, garden committee, tank committee and other committees for 30 wards. तो भैया वार्ड्स में जो अलग-अलग कमेटी हुआ करती थी, ओके, तो जैसे एनुअल कमेटी वरियम हो गई, गार्डन कमेटी हो गई, टैंक कमेटी हो गई, तो इन कमिटीज में मेंबर्स को कैसे इलेक्ट किया जाता था इसके लिए एक सिस्टम था कुदावोलाई। इस कुदावोलाई सिस्टम के बारे में लिखा है उथिरा मेरूर इंस्क्रिप्शन कांचीपुरम में। लेकिन यहां पे विलेज एडमिनिस्ट्रेटिव कमिटीज जिनको आप पेरुमकारी सबई बोलते थे, इनके बारे में कुछ नहीं बता रखा था। तो पेरुमकारी सबई के बारे में बता रखा है थेनेरी विलेज के इंस्क्रिप्शंस में। तो ये पेरुमकारी सबई, कुदुवलई, ये क्या है, ये आपकी यूपीएससी प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। एमसीक्यू में आप पूछते हो ना सर एंशिएंट हिस्ट्री में किस प्रकार के सवाल आएंगे, इसी प्रकार के सवाल आएंगे। और ये तो स्पेसिफिकली न्यूज में है तो डेफिनेटली आ सकता है, आपको पता ही होना चाहिए। ये जो विलेज है आपका Thenneri village, it is located between Walajah and Sunkuvar Chathiram. Particularly ये जो जगहें हैं ना आपकी तमिलनाडु के अंदर, अब जो लोकल लोग हैं वहां के उनको पता होगा, लेकिन अब नॉर्थ इंडिया में ऑब्वियस सी बात है लोग ज्यादा गए नहीं है साउथ इंडिया में, तो उनको नहीं पता होगा। फिर अगर बात की जाए तो Kanthaleswara temple and Abhataheswara temple, they are on the banks of 3.8 kilometre long Thenneri. तो भैया थेनेरी में ही है आपके ये दो टेम्पल्स, कंथलीश्वर और अभतसेश्वर। इनको कंस्ट्रक्ट किया गया था सेम्बियन महादेवी के द्वारा। सेम्बियन महादेवी ग्रैंड मदर थी चोला किंग राजराज की, और इन्होंने इन टेम्पल्स को कंस्ट्रक्ट किया था in the memory of her son Uttama Chola. ठीक है भाई, और ये सब इंस्क्रिप्शंस पे लिखा हुआ है on the walls of Kanthaleswara temple. ठीक है भाई, तो ये सब चीजें। फिर टैक्सेशन के बारे में बताया जा रहा था कि पहले टेन इयर्स ऑफ कल्टीवेशन में पचास परसेंट का टैक्स लगाया जाता था फार्मर्स के ऊपर। टैक्स तब तक लगाना नहीं शुरू किया जाता था जब तक ट्रीज में से फ्रूट ना आने लगे। बनाना क्रॉप के ऊपर पचास परसेंट का टैक्स लगाया जाता था। फिर एक लेक भी है थेनेरी में, ओके। एक और वर्क है संगम एरा का जिसका नाम है पेरुम पनत्रुपदई, ठीक है ना। इस पर्टिकुलर वर्क में उस किंग की बात की गई है जिसने लेक बनाई है, उसका नाम दिया गया है थोंदईमान इलंथेरयन, ठीक है भाई। तो ये सब चीजें हैं। ओवरऑल इस पर्टिकुलर इलाके में एक समय पे पल्लव रूलर्स का भी राज था। तो जब पल्लव रूलर्स का राज था तो उसको बोला गया था थेरियन एरी। हालांकि यही थेरियन एरी बाद में थेनेरी बन गया। आज की डेट में इस विलेज को थेनेरी बोला जाता है, ओके। फिर यहाँ पे एक विजय नारायण पेरुमल टेम्पल भी है और इस टेम्पल के फ्रंट हॉल में विलेज मीटिंग्स हुआ करती थी राज राज चोला के राज के दौरान, ओके। इस टेम्पल को मुबुदी चोला विनगरवल वाल भी बोलते हैं, ठीक है। तो ये सब बताया जा रहा है उस थेनेरी लेक के, मतलब थेनेरी जो विलेज है वहां पे जो एक लेक है, वहां पे जो टेम्पल्स हैं, वहां पे जो रिसेंट इंस्क्रिप्शंस मिले हैं, उसके कंटेक्स्ट में न्यूज इंपॉर्टेंट है। स्पेसिफिकली इंपॉर्टेंट यहाँ पे क्या क्या है? स्पेसिफिकली इंपॉर्टेंट यहाँ पे दो तीन शब्द हैं। एक तो पेरुमकारी सबई, एक तो कुदुवोलई, ये दो तीन शब्द यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर वरियम क्या होता था, तो एनुअल कमेटी हुआ करती थी, गार्डन कमेटी, टैंक कमेटी, ये सब बेसिक इंफॉर्मेशन देखो आपको पता होना चाहिए। फिर थेनेरी में कंथलीश्वर टेम्पल है, अबथेश्वर टेम्पल है, ये आपको पता होना चाहिए। वहां पे एक पर्टिकुलर लेक है, एक विजय नारायण पेरुमल टेम्पल है, ये सब आपको पता होना चाहिए, ठीक है भाई। इंपीरियल चोलास की बात की जाए तो उनका टाइम पीरियड है फ्रॉम 850 एडी टू 1200 एडी। जो चोलास थे, they were a powerful kingdom in the south of India whose influence extended beyond their territorial domains, ठीक है। ये हिंदू कल्चरल इन्फ्लुएंस में चोलास काफी इंपॉर्टेंट रहे हैं। तमिल कल्चर और आर्ट्स को चोला ने बहुत ज्यादा प्रमोट किया है, प्रोपोगेट किया है। पल्लवा का राज जहां जहां पे था साउथ इंडिया में, उसको चोला ने हटा के उसके ऊपर कब्जा किया। इंपीरियल चोलास के बारे में आप बहुत जानना चाहते हैं तो ये जो वीडियो है ना माइटी Chola Empire, इसका लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में छोड़ दूंगा, आप एक बार इस पर्टिकुलर वीडियो को जरूर दीजिए। Chola Empire के इंपॉर्टेंट Rulers, कैपिटल इनकी, battle of Venni, battle of Koppam, इन सबको इस पर्टिकुलर वीडियो में मैंने समझा रखा है। चोला के ऊपर एक और वीडियो है हमारी मीडियल हिस्ट्री की सीरीज में, ये तो खैर आपने देख ही ली होगी, जो जो लोग मीडियल हिस्ट्री को फॉलो कर रहे हैं इस पर्टिकुलर वीडियो को भी आप देख सकते हैं, माइटी Chola Empire, ठीक है। लिंक मैं नीचे अपडेट कर दूंगा। जनरल स्टडीज पेपर वन में न्यूज आपको काम आएगी। नेक्स्ट बात करते हैं TRINCOMALEE OIL TANK FARM India Sri Lanka economic partnership link. देखिए रिसेंटली हमारे जो फॉरेन सेक्रेटरी है हर्षवर्धन श्रृंगला साहब, ये गए हैं श्रीलंका में, और श्रीलंका में एक वर्ल्ड वॉर टू के एरा की ऑयल स्टोरेज फैसिलिटी है त्रिंकोमाली में। श्रीलंका की ईस्टर्न कोस्ट पे त्रिंकोमाली पोर्ट डिस्ट्रिक्ट में यहाँ पे एक strategically located oil storage facility है। एक सेकंड के लिए अगर आप श्रीलंका का मैच देखो, मैप देखोगे तो यहाँ पे आपको त्रिंकोमाली नजर आ जाएगा, ठीक है भाई।
ये स्ट्रेटेजिकली इसकी इंपॉर्टेंस बहुत ज्यादा है। पहली बात तो देखिए, जो त्रिंकोमाली हार्बर है ये one of the deepest natural harbours in the world, तो बड़े से बड़ा वेसल यहाँ पे आके डॉक हो सकता है। इसको डेवलप किया गया था ब्रिटिशर्स के द्वारा वर्ल्ड वॉर टू के समय पे। अब यहाँ पे काम करती है 2003 से लंका आईओसी, जो इंडिया की इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन है उसकी एक सब्सिडरी श्रीलंका में काम कर रही है जिसका नाम है लंका आईओसी। और इस लंका आईओसी के पास 99 टैंक्स की लीजिंग राइट्स है। देखिए बड़े बड़े टैंक हैं आपके इस पर्टिकुलर पोर्ट पे। देखिए श्रीलंका कोई ऑयल प्रोड्यूसिंग नेशन नहीं है, श्रीलंका ऑयल को इंपोर्ट करता है। और जब श्रीलंका ऑयल को इंपोर्ट करेगा, जब श्रीलंका के अंदर ऑयल आएगा तो भाई कहीं ना कहीं तो उसको स्टोर भी करना पड़ेगा ना। श्रीलंका के अलग अलग शहरों में पेट्रोल डीजल के लिए ऑयल इस्तेमाल किया जा रहा है, बट ऑयल कहीं स्टोर करना पड़ेगा। तो ये जो यहाँ पे आपका सिटी है त्रिंकोमाली की, यहाँ पे बहुत सारे टैंक्स खड़े हुए हैं इस हार्बर पे। ऑयल आता है और इन टैंक में ट्रांसफर कर दिया जाता है, फिर इन टैंकों से ऑयल निकाल के पूरे श्रीलंका में डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है। अब यहाँ पे बड़े बड़े 99 जो टैंक्स हैं इनके लीजिंग राइट्स हैं आपके लंका आईओसी के पास, ओके। और इस लीजिंग राइट्स का लंका आईओसी को सालाना एक लाख डॉलर भी मिलता है, ओके। 35 साल के लिए ये लीजिंग राइट्स किसके पास है? लंका आईओसी के पास है। अच्छा एक और बात, ये 99 टैंक्स की लीजिंग राइट्स का लंका आईओसी एक लाख डॉलर पे करता है श्रीलंका की सरकार को। 35 साल के लिए ये जो लीजिंग राइट्स हैं वो लंका आईओसी के पास हैं और उसके बाद जो भी बिजनेस एक्टिविटी है उसके थ्रू पैसा कमाता होगा ये particular Lanka IOC. Lanka IOC 99 tanks में ऑयल स्टोर करके रखता है और फिर ऑयल की डिमांड के हिसाब से ऑयल श्रीलंका में डिस्ट्रीब्यूट करता होगा और इन टैंक्स के ऊपर अपना लीजिंग राइट रखने के लिए सालाना एक लाख डॉलर लंका आईओसी देता है। अब बहुत लंबे समय से जो श्रीलंका की सरकारी कंपनी है सेलॉन पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन, ये डिमांड कर रही है कि इन टैंक्स का कंट्रोल वापस लिया जाए श्रीलंका के द्वारा। हालाँकि सारे टैंकों का कंट्रोल नहीं लेना चाहते, ये पहले 25 टैंकों का कंट्रोल लेना चाहते हैं और उसके लिए 25 से 30 मिलियन डॉलर ये लोग इन्वेस्ट करने के लिए तैयार हैं। ठीक है भाई, तो ये सब बातें हैं यहाँ पे। तो कुल मिला के ओवरऑल त्रिंकोमाली, त्रिंकोमाली गए हैं हमारे फॉरेन सेक्रेटरी हर्षवर्धन श्रृंगला साहब। त्रिंकोमाली इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाता है क्योंकि वहाँ पे हमारी इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन ने 99 टैंक्स को लीज करके रखा हुआ है और इन टैंकों का भी कंट्रोल वापस लेने का सेंटीमेंट चल रहा है, डोमेस्टिक सेंटीमेंट चल रहा है आपका श्रीलंका के अंदर। अभी ये तो एक छोटी सी न्यूज थी। त्रिंकोमाली पोर्ट टाउन की लोकेशन क्या है ये भी हमने देख ली। इंपॉर्टेंट यहाँ पे ये हो जाता है कि जो मिस्टर श्रृंगला है ये जब श्रीलंका पहुँचेंगे उसके बाद प्रेसिडेंट गोटाबाया राजपक्षा से मिलेंगे, प्राइम मिनिस्टर महिंदा राजपक्षा से मिलेंगे, बायलेटरल टाइज को रिव्यू करेंगे। आप समझिए, फॉरेन सेक्रेटरी लेवल का आदमी इंडिया का सीधे सीधे प्राइम मिनिस्टर और प्रधानमंत्री से मिल रहा है श्रीलंका के। अब आप समझ सकते हैं फॉरेन सेक्रेटरी की क्या औकात है। जी हाँ, आईएएस में जितने भी आईएएस आपके काम करते होंगे मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स में, फॉरेन सेक्रेटरी के ऊपर पता है कौन सी पोस्ट, जो मिनिस्टर होते हैं ना वही होता है। तो मिनिस्टर इस समय पे कौन है? एस जयशंकर साहब, फॉरेन मिनिस्टर। अगर कोई डेप्यूटी मिनिस्टर होगा या फिर मिनिस्टर ऑफ स्टेट होगा फॉरेन मिनिस्ट्री में तो वो ऊपर होगा, नहीं तो मिनिस्टर के बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट पोस्ट होती है किसी भी मिनिस्ट्री में वो होती है foreign secretary. Foreign secretary is very powerful, बहुत भयंकर पावरफुल होता है। आप फॉरेन सेक्रेटरी की ताकत इस बात से एसेस कर सकते हैं कि जो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स है, MHA, ministry of home affairs में अंदर कितनी इंटेलिजेंस एजेंसी, सीबीआई, आईटीबीपी, पता नहीं कितनी काम करती हैं, और इन सब के हेड्स किसको रिपोर्ट करेंगे? होम सेक्रेटरी को रिपोर्ट करेंगे। होम सेक्रेटरी किसको रिपोर्ट करेगा? सीधे अमित शाह को रिपोर्ट करेगा। तो इससे आपको पता चल जाएगा कि जो सेक्रेटरी होते हैं कितने ताकतवर होते हैं। हालाँकि सेक्रेटरी बनने के लिए आपको काफी मशक्कत करनी पड़ेगी, काफी आपके लिंक्स होने चाहिए, आपका कैरियर बड़ा जबरदस्त होना चाहिए, आप जल्दी आईएएस बन जाओ, बहुत सारे फैक्टर्स यहाँ पे प्ले में आते हैं। ठीक है, तो 27-28 साल की उम्र तक अगर सेक्रेटरी बन जाते हो तो चांसेस हैं कि भाई, मतलब 27-28 की उम्र तक अगर आईएएस बन जाते हो तो चांसेस हैं कि आगे आने वाले समय में सेक्रेटरी भी बन जाओ। GS paper two India and neighbourhood relations में ये चीज आपको काम आएगी। नेक्स्ट बात करते हैं Pandora papers, illegal riches of world leaders exposed. तो भैया 12 मिलियन डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे एक्सपोज हुए हैं। सुबह इसके ऊपर एक स्पेसिफिक वीडियो आपको मिल चुकी है। इसको आप Pandora Papers इन्वेस्टिगेशन बोल रहे हो। इसको पब्लिश किसने किया है? तो international consortium of investigative journalist ने इसको पब्लिश किया है। बहुत लंबे समय से ये लोग डाटा को यहाँ पे इकट्ठा करने की कोशिश कर रहे हैं। 2.94 टेराबाइट्स की फाइल यहाँ पे रिलीज की गई है और यहाँ पे इंफॉर्मेशन दी गई है उन वेल्दी लोगों की जिन्होंने अपना पैसा ऑफ स्टोर, ऑफशोर स्ट्रक्चर्स और टेस्ट ट्रस्ट्स के थ्रू पनामा, दुबई, मोनाको, स्विट्जरलैंड और केमन आइलैंड्स में पार्क करके रखा हुआ है। यहाँ पे 330 पॉलिटिशियंस के भी नाम है जो कि 90 कंट्री से ज्यादा के हैं। प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन के इनर सर्कल के पॉलिटिशियंस, पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान के करीबी लोग, ये सब लोग इन पर्टिकुलर नामों में सामने आ रहे हैं। इसी आईसीआईजे में ये बताया गया है कि 500 इंडियन से ज्यादा का यहाँ पे नाम है। ओके, ओवरऑल ये पेंडोरा पेपर इन्वेस्टिगेशन साफ तरीके से दिखाते हैं कि कैसे बैंक्स और कैसे law firms offshore service providers के काम साथ काम करके बहुत सीक्रेट तरीके से अमीर लोगों का पैसा उनके डोमेन में ले जाते हैं, जिसके ऊपर वो लोग ज्यादा टैक्स नहीं लेते हैं। ठीक है भाई, तो ये सब बातें यहाँ पे बता रखी गई हैं। लगभग two third of the companies कहाँ पे सेटअप की गई थी? ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड्स में सेटअप की गई थी। तो ये सब चीजें हैं। अच्छा, पैसा ब्लैक मनी था ये नहीं या नहीं था पता नहीं, लेकिन डेफिनेटली ये पैसा अगर देश के अंदर डिक्लेयर किया जाता तो उसके ऊपर टैक्स देना पड़ता और टैक्स को अवॉइड करने के लिए मेजरली यहाँ पे चीजें की जा रही हैं। बहुत बड़े बड़े नाम सामने आ रहे हैं। अजरबैजानी प्रेसिडेंट इल्हाम अलीयेव की फैमिली और एसोसिएट्स यहाँ पे इन्वॉल्व हैं। केन्या प्रेसिडेंट उहुरू केन्याटा, उसके छह फैमिली मेंबर्स यहाँ पे ऑफशोर कंपनीज ओन करते हैं। ये सब बातें यहाँ पे बताई जा रही हैं।
इसके ऊपर सुबह वाली जो वीडियो है डिटेल्ड, जो कि मैंने पेंडोरा पेपर से बना रखी है, उसको जरूर देख लीजिएगा। जीएस पेपर टू में ये particular news under international reports आपको काम आएगी। फिर एक और न्यूज है यहाँ पे, North Korea threatens top UN body. देखिए भैया, टॉप यूएन बॉडी मतलब यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की बात हो रही है। तो यहाँ पर North Korea ने सीधे सीधे यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल को ही धमकी दे दी है। अभी recently United Nation Security Council की एक सीक्रेट मीटिंग हुई और उस सीक्रेट मीटिंग में फ्रांस ने एक डॉक्यूमेंट रिलीज किया जिसमें फ्रांस ने बोला है कि भाई ये जो North Korea अपने मिसाइल टेस्ट करता रहता है ये गलत है और North Korea के ऊपर प्रेशर बनाना चाहिए कि वो अपने मिसाइल लॉन्चेस ना करे और यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल को पूरी तरीके से इंप्लीमेंट करे। इस बात पर पलटते हुए जो चुल सू, जो कि एक senior North Korean foreign ministry official है, उन्होंने बोला है कि यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल सही तरीके से काम नहीं कर रहा है, बहुत कॉन्सिक्वेंसेस झेलने पड़ेंगे अगर हमारे खिलाफ कुछ किया और हमारे खिलाफ इंक्रोच करने की कोशिश की, ये डबल डीलिंग स्टैंडर्ड नहीं चल पाएगा। डबल डीलिंग स्टैंडर्ड तो North Korea का बोलना है कि यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के अमेरिका जैसे मेंबर्स खुलेआम मिसाइल टेस्ट करते हैं, इनको कोई कुछ नहीं बोलता है, और अगर North Korea मिसाइल टेस्ट करने लगे तो उल्टे सीधे स्टेटमेंट्स हमारे अगेंस्ट आने लगते हैं। अच्छा, वैसे बहुत लंबे समय से North Korea, कम से कम छह महीने बीच में North Korea ने कोई भी मिसाइल टेस्ट नहीं किया, ओके, लेकिन अब फिर से सितंबर 2021 में मिसाइल टेस्ट शुरू हो गए North Korea के, और इसके चलते साउथ कोरिया और जापान इन दोनों को टेंशन हो जाती है, क्योंकि साउथ कोरिया और जापान न्यूक्लियर कंट्रीज नहीं है, लेकिन North Korea एक न्यूक्लियर कंट्री बन चुका है। तो कहीं ना कहीं साउथ कोरिया को भी प्रेशराइज करके North Korea चाहता है कि भाई यूएसए से बातचीत करो और हमारे ऊपर से सैंक्शंस हटाओ। हालाँकि एक अच्छी बात भी है यहाँ पे, North Korea ने 2018 में एक सेल्फ इम्पोज्ड मोरेटोरियम लगाया था, जिसके चलते साउथ ये North Korea ने बोला था कि हम लॉन्ग रेंज बैलिस्टिक मिसाइल्स नहीं डेवलप करेंगे। लॉन्ग रेंज बैलिस्टिक मिसाइल्स मतलब वो बैलिस्टिक मिसाइल्स जो कि सीधे North Korea से यूएस की जमीन पे स्ट्राइक कर सकती हैं, इस प्रकार की मिसाइल्स हम डेवलप नहीं करेंगे। लेकिन उससे फर्क नहीं पड़ा। शॉर्ट रेंज बैलिस्टिक मिसाइल्स इन्होंने बहुत सी डेवलप कर रखी हैं जो कि सीधे सीधे जापान और North Korea पे अटैक कर सकती हैं। और आपको पता ही है कि सॉरी साउथ कोरिया और जापान पे अटैक कर सकती हैं। South Korea and Japan are US allies. अच्छा, बात यहाँ पे यह भी है कि एक मांडवली करने की भी कोशिश कर रहा है North Korea. चाहता है कि जो हॉस्टाइल पॉलिसी है ना अमेरिकन की, वो हट जाए। अमेरिकन ने जो सैंक्शंस लगा रखे हैं ना North Korea के ऊपर, वो हट जाए, लेकिन अमेरिकन सैंक्शंस हटा नहीं रहे। अमेरिकन कह रहे हैं North Korea को कि पहले कंडीशन हटाओ, हमसे बात करो। North Korea बोल रहा है कि पहले तुम सैंक्शंस हटाओ तब हम बात करेंगे, और पहले आप पहले आप में यहाँ पे चीजें लटक गई हैं। अगर बात की जाए North Korea की, तो North Korea का दो कंट्रीज के साथ आपको ये बॉर्डर दिख रहा है। एक तो नॉर्थ में आपको North Korea के साथ बड़ा सा बॉर्डर दिख रहा है चाइना के साथ। आप North Korea घूमने जा सकते हो, आप पहले चाइना जाना पड़ेगा, चाइना से ट्रेन पकड़ के North Korea जाना पड़ेगा। और साउथ में North Korea का बॉर्डर है साउथ कोरिया के साथ। ठीक है भाई, GS paper two international relations में न्यूज आपको काम आएगी।
नेक्स्ट बात करते हैं rethink quarantine norms for British visitors. अभी कुछ दिन पहले मैंने आपको बताया था कि विद इफेक्ट फ्रॉम शायद थर्ड और th October जो ब्रिटिशर्स इंडिया के अंदर आएंगे उनके ऊपर quarantine norms लगा दिए गए हैं। तो जैसे नॉर्म्स इंडियन विजिटर्स के ऊपर ब्रिटेन में लगाए गए थे, वैसे ही नाम British visitors के ऊपर इंडिया में लगाए गए। अभी जैसे ये क्वारंटीन रिक्वायरमेंट्स लगाई गई हैं ब्रिटिशर्स के ऊपर, इंडिया के अंदर से ही आवाजें उठने लगी हैं। अभी हुआ यह है कि export promotion council of handicrafts, ये एक ऐसी बॉडी जो कि हैंडीक्राफ्ट के एक्सपोर्ट को इंडिया से बढ़ाती है, इसने एक लेटर लिखा है प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी को और ओवरऑल बोला है कि भाई ये जो आपने ब्रिटिश नेशनल्स के ऊपर क्वारंटीन का जो ये प्रोविजन लगाया है ये इंडिया के लिए खतरनाक हो सकता है। इंडिया टारगेट कर रहा है कि वो 400 बिलियन डॉलर के एक्सपोर्ट करेगा इस साल, और एक्सपोर्ट्स में हैंडीक्राफ्ट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और सबसे ज्यादा हैंडीक्राफ्ट कौन खरीदता है इंडिया के? यूनाइटेड किंगडम खरीदता है। United Kingdom is the largest export market for India's handicraft export. 2020-21 में इंडिया से 25,680 करोड़ के हैंडीक्राफ्ट्स यूके में एक्सपोर्ट हुए थे। अब पैंडेमिक के समय पे हमें ग्रोथ बढ़ानी है, अब उसके लिए बहुत सारे इवेंट्स ऑर्गेनाइज करते रहते हैं ये EPCH वाले। जैसे फॉर एग्जांपल एक Indian handicraft and gift fair होने वाला है 28 अक्टूबर से 31 अक्टूबर को। अब इस पर्टिकुलर इवेंट में अगर ब्रिटिश नेशनल्स के ऊपर क्वारंटीन रिक्वायरमेंट्स होंगे तो ज्यादा ब्रिटिश नेशनल्स यहां पे आ नहीं पाएंगे, और ऐसा एक्सपेक्ट किया जाता है कि 1500 ओवरसीज बायर इस पर्टिकुलर इवेंट में पार्टिसिपेट करेंगे, जिसमें बहुत सारे ब्रिटिश बायर्स भी होंगे, और ये ब्रिटिश बायर्स बड़े हैवी ऑर्डर्स यहाँ पे प्लेस करते हैं। तो ऐसे केसेस में अगर आप इन ब्रिटिश टूरिस्टों के ऊपर या फिर इन ब्रिटिश बिजनेस वीजा वाले लोगों के ऊपर अगर क्वारंटीन रिक्वायरमेंट्स लगा दोगे तो वो इस पर्टिकुलर फेयर में नहीं आएंगे, और नहीं आएंगे तो हमारे हैंडीक्राफ्ट नहीं बिकेंगे। ये यहाँ पे EPCH की तरफ से स्टेटमेंट आ रहा है, export promotion council for handicrafts की तरफ से स्टेटमेंट आ रहा है। तो भारत सरकार ने अपनी, हमारे देश की डिग्निटी को बचाने के लिए जो एक स्टेप लिया है, उसके इकोनॉमिक फॉल आउट क्या है, उसके इकोनॉमिक कॉन्सिक्वेंसेस क्या है, उसका एक एग्जाम्पल यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है। इनफैक्ट EPCH का यहाँ पे ये बोलना है कि कम से कम वो ब्रिटिश नेशनल्स जिनके पास एक बिजनेस वीजा है उनको तो भाई बिना क्वारंटीन के इस पर्टिकुलर इवेंट को अटेंड करने की परमिशन देनी चाहिए। और नेक्स्ट एक और इंपॉर्टेंट न्यूज है, Zydus wants rupees 1900 for its vaccine. देखिए जाइडस कैडिला की vaccine को इंडिया में अप्रूवल मिल चुका है emergency use drug control general of India के द्वारा। ये एक 3 डोज vaccine है और 12 साल से ज्यादा के बच्चों को ये दी जाएगी। अब इस प्राइसिंग के ऊपर जाइडस कैडिला और भारत सरकार के बीच में बातचीत हो रही है। ये जो Zycov-D वाली ये जो कंपनी है ना आपकी जाइडस कैडिला, इसने प्रपोज किया है कि इनकी जो 3 डोज की जैब है ये उन्नीस सौ रुपए में दी जाए। जी हाँ, ये 3 डोज vaccine है, ठीक है, डीएनए vaccine है और बिना इंजेक्शन के दी जाएगी। तो इसके लिए एक अलग से इंजेक्टर आएगा। तो जो Zycov-D है वो बोल रही है कि भाई 3 डोजेस के लिए उन्नीस सौ रुपए, सरकार दाम को कम कराने की कोशिश कर रही है। तो Zycov-D बोल रही है कि देखिए हम एक लिमिट से ज्यादा दाम कम नहीं कर सकते। उसका रीजन ये है कि चूंकि ये जो 3 डोज vaccine है ये नीडल फ्री जेट इंजेक्टर है, मतलब यहाँ पे नीडल के थ्रू ये vaccine नहीं दी जाएगी, इसके लिए एक नीडल फ्री जेट इंजेक्टर का इस्तेमाल किया जाएगा। और ये जो नीडल फ्री जेट इंजेक्टर है ना, ये तीस हजार रुपए का आता है और इस तीस हजार के जेट इंजेक्टर के थ्रू आप ट्वेंटी थाउजेंड डोजेस को एडमिनिस्टर कर सकते हो। तो जेट इंजेक्टर का भी खर्चा यहाँ पे जोड़ना पड़ेगा। इसीलिए ये जो Zydus कैडिला है वो बोल रही है कि भाई हमारी तीन डोजेस के जो दाम होंगे वो उन्नीस सौ रुपए होंगे, हालांकि टैक्स उसमें मिला हुआ होगा, जीएसटी उसमें इंक्लूडेड होगा। पहला जो डोज होगा जिस दिन दिया जाएगा उसके अट्ठाईस दिन बाद दूसरा डोज, उसके छप्पन दिन बाद तीसरा डोज। तो अभी के लिए तो ये बताया जा रहा भारत सरकार Zycov-D के दाम को कम करने की कोशिश कर रही है। अभी कितना कम होगा वो आगे आने वाले समय में पता चलेगा। तो ये था आज का Current Affairs डिस्कशन दोस्तों। I hope आपको कुछ ना कुछ यूजफुल जानने को मिला हो। ज्वाइन बटन पर दबाए बिना मत जाना, ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ इस वीडियो को शेयर करें और I hope आपको मदद मिल रही है उस प्रकार की वीडियो से। Have a great day. Video पे कमेंट करके इसका एंगेजमेंट भी बढ़ाएं। Good bye.